Dreams, broken dreams in my pocket. Golden thing round my neck like a locket. Carve your name in my mind, 'cause you caught it. You caught it.
Hello friends, welcome back to my channel. I am Priya and you are watching Priya's Decor Mantra. आज के वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक jewellery box जो कि मैंने cardboard से बनाया है और साथ में इसमें डेकोपाज भी किया है। ये बहुत ही सुंदर jewellery box बनकर आया है। इसके पहले भी मैंने एक jewellery box बनाया है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उसे भी ज़रूर देखिए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले मैंने इस तरह से एक cardboard ले लिया है और उसका जो एक्स्ट्रा पार्ट था उसे कट करके रिमूव कर दिया है। इसके बाद जब आप इसके कॉर्नर्स को देखेंगे तो थोड़ा सा ये फ्लेक्सी होता है, ये इजीली निकल सकता है। तो उसमें आपको क्या करना है, जस्ट मास्किंग टेप की हेल्प से उसे सिक्योर कर दीजिए। तो इस तरह से मैंने इसके सारे कॉर्नर्स पर मास्किंग टेप लगा दिया है अच्छे से। इसके बाद मैंने कुछ cardboard के ऐसे रैंडम पीसेस कट किए हैं जिनकी विड्थ 4 सेंटीमीटर है बट लेंथ डिफरेंट डिफरेंट है। इन्हें मैं अपने बॉक्स पर इस तरह से रैंडम वे में लगाती जाऊंगी। इसके बाद देखिए मैंने सभी पैटर्न्स को अच्छे से बॉक्स पर सारे कॉर्नर्स पर लगा दिया है। इसके बाद मैंने लिया है पीओपी और वाटर का पेस्ट, जिसे मैं इस पर ब्रश की हेल्प से अप्लाई करने वाली हूँ। आप इस पर जैसो भी लगा सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, आपको इसकी एजेस पर भी अच्छे से लगाना है और जस्ट एक सिंपल हैंड से इसे स्प्रेड करते जाइए। आपको इसी तरह से इसे पूरे बॉक्स पर अप्लाई करना है और उसके बाद आप इसे ड्राई होने के लिए रख दीजिए। ड्राई होने के बाद ये इस तरह से दिखेगा। इसके बाद मैंने एक मिस्टी रोज़ का चॉक पेंट लिया है और इसे मैं ब्रश की हेल्प से अप्लाई करने वाली हूँ। इसमें मैंने थोड़ा सा वाइट कलर भी मिक्स किया है ताकि इसका शेड थोड़ा सा लाइट हो जाए। सो इस तरह से आप पूरे बॉक्स पर कलर कर लीजिए।
इसके बाद इसे ड्राई होने के लिए रख दीजिए और ड्राई होने के बाद आपको ये इस तरह से दिखेगा। तो इसका जो टॉप का सरफेस है उस पर मैंने ये कलर अप्लाई नहीं किया था क्योंकि मैं इस पर वाइट कलर अप्लाई करने वाली हूँ। इसके बाद मैंने डेकोपाज पेपर लिया है जो कि मैंने इट्सी बिट्सी से लिया था। तो इसमें मैंने ये वाला डिज़ाइन सेलेक्ट किया है और आपको क्या करना है, इसे जस्ट हाथ से टीयर आउट करना है। ध्यान रखिए आप इसे किसी सीज़र से टीयर मत कीजिए क्योंकि इसके फिर एजेस शार्प रह जाती है। जब आप इसे हाथ से कट करते हैं तो इसकी एक रफ एजेस निकल कर आती है। इसके बाद आप इसके बैक एंड पर जस्ट वाटर अप्लाई कर दीजिए या स्प्रे कर दीजिए। इसके बाद आपको लेना है मॉड पॉज ग्लू और इसे अपनी सरफेस पर अच्छे से अप्लाई कर दीजिए ब्रश की हेल्प से, जहां पर आपको डेकोपाज पेपर लगाना है। अगर आपके पास डेकोपाज पेपर नहीं है तो आप नैपकिन्स भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर सुंदर प्रिंट्स आते हैं नैपकिन्स के। तो इस तरह से आपका डेकोपाज शीट लगाने के बाद ऊपर से फिर से मॉड पॉज ग्लू अप्लाई करना है। इसे अच्छे से ड्राई होने दीजिए और उसके बाद अगेन मैंने एक चॉक पेंट लिया है लाइट शेड में और इसे भी मैं अप्लाई कर लूँगी। तो इसमें आपको बेसिकली क्या करना होता है, जस्ट कलर के साथ प्ले करना होता है। तो मैंने इस तरह से कलर अप्लाई किया है और इसके बाद मैंने कुछ दूसरे शेड्स भी अप्लाई किए हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग कैसे भी कलर चूज़ कर सकते हैं जो आपके डेकोपाज नैपकिन से या शीट से मैच करते हो, ताकि ये आपका पूरा डिज़ाइन एक हो जाए और मर्ज हो जाए। इसके बाद मैंने सेम वे में इस तरह से दूसरा डिज़ाइन भी कट कर लिया है और उसे भी मैं स्टिक कर दूंगी। अगर आपके पास मॉड पॉज ग्लू नहीं है तो आप इसे घर पर भी बना सकते हैं। आपको जस्ट 2 स्पून ग्लू लेना है और 1 स्पून वाटर लेना है और इस तरह से आपका मॉड पॉज ग्लू बन जाएगा। अब इसे ड्राई होने के लिए रख दीजिए। उसके बाद मैंने लिया है एयर ड्राई क्ले और उसे अच्छे से रोल कर कर देखिए इस तरह से जैसे हम चोटी बनाते हैं उसी डिज़ाइन में मैं इसे बना लूँगी और उसके बाद इसके कॉर्नर पर ग्लू लगाकर इसे स्टिक कर दूँगी।
ये अच्छे से चिपक जाता है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। आप ग्लू लगाइए और उस पर आपका क्ले का डिज़ाइन लगाइए, ये अच्छे से चिपक जाता है। उसके बाद मैंने इस पर मॉड पॉच ग्लू का एक कोट लगा दिया है। सेम स्टाइल मैंने चारों कॉर्नर पर लगा दिया है और इसे ड्राई होने के लिए छोड़ दिया। इसके बाद देखिए अगेन मैंने कुछ कलर्स लिए हैं और उसे इस तरह से मैं अप्लाई कर दूंगी। इसके बाद इसे ड्राई होने के लिए रख दीजिए और उसके बाद आप कलर की हेल्प से इसके डिज़ाइंस को हाईलाइट कर सकते हैं। तो इससे जो आपका डिज़ाइन दब गया है वो भी बहुत ही अच्छे से निकल कर आएगा। तो इसमें कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। इसके बाद आप चाहें तो कुछ एडिशनल डिज़ाइंस भी बना सकते हैं। देखिए मैंने इस तरह से कुछ येलो कलर से उसके बीच पर डिज़ाइन बनाया है, साथ में कुछ वाइट कलर से बनाया है। तो आप अपने अकॉर्डिंग कैसे भी डिज़ाइंस इस पर डाल सकते हैं। इसके बाद इसे ड्राई होने के लिए छोड़ दीजिए। देखिए ड्राई होने के बाद मैंने क्या किया है, इसमें जो हमारी चना दाल होती है वो लिया है और इस तरह से इसे ग्लू की हेल्प से लगा दिया है। आप चाहे तो क्ले से भी ऐसे छोटे छोटे पीसेस बनाकर आप लगा सकते हैं और इसे ड्राई होने दीजिए। ड्राई होने के बाद आप इस तरह से ब्रश की हेल्प से इस पर कलर अप्लाई कर दीजिए, ब्लैक कलर या ब्राउन कलर जो भी आप लगाना चाहते हैं, और इसे भी ड्राई होने दीजिए। तो आप देख सकते हैं ये किस तरह से दिख रहा है। इसके बाद मैंने इस पर वाइट कलर से कुछ शेडिंग दिया है। आप अपने अकॉर्डिंग किस तरह से भी शेड दे सकते हैं।
इसे अच्छे से सूखने दें और उसके बाद आपको अप्लाई करना है वार्निश का एक कोट। आपको पूरे बॉक्स पे बहुत अच्छे तरह से वार्निश अप्लाई करना है। आप मैट यूज़ कर सकते हैं या ग्लॉस भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आप इसका फाइनल रिज़ल्ट देख सकते हैं, ये कितना ब्यूटीफुल jewellery box बनकर आया है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। मैं इसी तरह के DIY videos बनाती रहती हूँ। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye friends, take care.